हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे बच्चों। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले क्या, diazotization reaction, ठीक है ना। diazotization reaction बहुत ही इंपॉर्टेंट reaction है। जहाँ तक आप जानते हैं कि हम लोग बेंजीन से डायरेक्ट फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। बेंजीन से हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे आयोडोबेंजीन का फॉर्मेशन नहीं कर सकते हैं। बेंजीन से हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट फिनॉल का फॉर्मेशन नहीं कर पाते। एक reaction है जहाँ पे हम लोग कर पाते हैं डाउज प्रोसेस, उसके अलावा नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना। बेंजीन से हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग यहाँ पे cyano group benzene, cyano benzene का फॉर्मेशन नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो कहने का मतलब क्या है यहाँ पे कि हम लोग यहाँ पे इस reaction के थ्रू इन सब कंपाउंड के यहाँ पे फॉर्मेशन करने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छे से देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर ये वीडियो आप लोग मिस करते हैं तो फिर आपको बहुत परेशानी आने वाली है, आपका जो क्वेश्चन है ना वो फिर आपका नहीं बनने वाला है। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा, ताकि आपका जितना भी क्वेश्चन है, छोटा छोटा डाउट भी होगा ना, वो भी आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे क्या, diazotization reaction एक बहुत ही इंपॉर्टेंट reaction है एमीन का, ठीक है ना। diazotization reaction मतलब क्या होता है बच्चों, जब हम लोग यहाँ पे प्राइमरी aromatic amines, ये क्या आपका यहाँ पे P H N H two, ठीक है ना, ये आपका वन डिग्री का है, primary one degree aromatic, aromatic amines, ये क्या है आपका वन डिग्री aromatic amines का जब reaction हम लोग करते हैं यहाँ पे किसके साथ में, nitrous acid के साथ में। किसके साथ में करते हैं हम लोग यहाँ पे, nitrous acid के साथ में करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे हम लोग temperature क्या रखते हैं, जीरो टू फाइव डिग्री। तो यहाँ पे क्या होता है बेसिकली, यहाँ पे कंपाउंड जो बनता है उसे क्या बोलते हैं, बेंजीन diazonium salt, ठीक है ना। ये जो कंपाउंड बना है यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं हम लोग, diazonium salt बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला है कि जब यहाँ पे वन डिग्री अमीन लेते हैं, ठीक है ना, तो वन डिग्री अमीन का कन्वर्जन, ठीक है ना, किसमें होता है, diazonium salt में होता है। ऐसे reaction को क्या बोलते हैं हम लोग, diazotization reaction बोलते हैं। What is diazotization reaction? The conversion of the primary aromatic amines, conversion of the what, primary aromatic amines into the diazonium salt is called diazotization reaction, ठीक है ना। अब इसमें हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे, जब वन डिग्री aromatic amine का reaction H N O two nitrous acid के साथ में करते हैं zero to five degree centigrade पे, तो यहाँ पे हमें क्या मिलता है, बेंजीन diazonium salt मिलता है। तो क्या बोलते हैं हम लोग, benzene, benzene diazonium बेंजीन diazonium salt, ठीक है ना। अब देखते हैं यहाँ पे diazonium salt का मतलब क्या, बेंजीन तो ये हो गया, एन टू प्लस को क्या बोलते हैं डायजोनियम, एक्स यहाँ मतलब बेंजीन diazonium salt, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक्स क्या क्या हो सकता है सुनिएगा ध्यान से, where X is C L minus हो सकता है, बी आर माइनस हो सकता है, H S O four minus हो सकता है, या बी एफ फोर माइनस हो सकता है, ई टी सी, ये सब हो सकता है आप, ठीक। तो कहने मतलब क्या यहाँ पे अगर यहाँ पे सी एल माइनस हुआ तो इसका नाम क्या लिखेंगे हम लोग, देखिए ध्यान से यहाँ पे ये बेंजीन हो गया, कोई दिक्कत नहीं इसमें, एन टू पे प्लस चार्ज होगा और यहाँ बगल में क्या होगा सी एल माइनस, इसका नाम क्या लिखेंगे हम लोग, benzene, benzene diazonium, benzene diazonium chloride, benzene diazonium chloride. B R minus होगा तो क्या लिखेंगे यहाँ पे हम लोग, ब्रोमाइड, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या है, H S O four minus, क्या नाम लिखेंगे, बेंजीन डायजोनियम हाइड्रोजन सल्फेट, आप लोग लिख लीजिएगा बेंजीन डायजोनियम हाइड्रोजन सल्फेट, ठीक है ना। अगर यहाँ पे बी एफ फोर माइनस हुआ तो बेंजीन डायजोनियम फ्लोरोबोरेट, टेट्राफ्लोरोबोरेट भी बोल सकते हैं इसको हम लोग, ठीक है ना। मैं लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है इसके लिए। चलिए अगर यहाँ पे एक्स क्या हो गया, यहाँ पे सी एल माइनस हो गया तो ये हो गया। अगर यहाँ पे एक्स बी आर माइनस हुआ यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, यहाँ पे बेंजीन डायजोनियम ब्रोमाइड लिखेंगे, ठीक है ना। इसके बाद अगर यहाँ पे H S O four minus हुआ, ठीक है ना, बेंजीन एन टू प्लस क्या बोलेंगे, diazonium, benzene diazonium hydrogen sulphate बोलेंगे इसको, ठीक है ना। इसका नाम क्या हो जाएगा बच्चों, बेंजीन डायजोनियम हाइड्रोजन सल्फेट बोलेंगे, सल्फेट, ठीक है ना। अगर यहाँ पे बी एफ फोर माइनस हुआ तो देखिए ध्यान से इसका नाम क्या लिखेंगे, एन टू प्लस, और यहाँ पे क्या हो गया आपका बी एफ फोर माइनस, इसका नाम हो जाएगा बेंजीन डायजोनियम, ठीक है ना। और इसको बोलते हैं हम लोग क्या, tetrafluoroborate, benzene diazonium tetrafluoroborate इसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना है कि when aromatic primary aromatic amines react with the nitrous acid, nitrous acid क्या होता है बच्चों, यहाँ पे ध्यान रखना है आपको, ये अनस्टेबल होता है, ठीक है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, जब एच एन ओ टू को यूज करना होता है तो हम लोग वहाँ पे क्या करते हैं, reaction करवाते हैं किसके साथ में, sodium nitrite के साथ में, N A N O two plus H C L लेते हैं या एच बी आर लेते हैं या एच टू एस ओ फोर लेते हैं या एच बी एफ फोर लेते हैं, ठीक है ना। कोई चारों में से कोई एक लेते हैं हम लोग और sodium nitrite लेते हैं, तो वहाँ पे क्या बनाता है आपका एच एन ओ टू बनाता है, यहाँ पे temperature क्या होता है आपका, जीरो टू फाइव डिग्री होता है। यहाँ पे क्या बन जाता है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड का फॉर्मेशन हो जाता है। आपको सीधे याद रखना है इसको, इसका मैकेनिज्म भी है, ठीक है ना, जस्ट बताता हूँ इसका मैकेनिज्म, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक बार मैं इसको बता दूंगा, थोड़ा सा आप देख लीजिए, यहाँ पे फील आ जाएगा थोड़ा सा reaction का, या आखिर reaction में होता क्या है, ठीक है ना। आपको ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है आपको, याद कीजिए reaction कि when वन डिग्री एनिलीन मतलब one degree primary aromatic amines, one degree मतलब primary aromatic amines react with the what, H N O two nitrous acid at cold condition zero to five degree centigrade temperature, ठीक है ना, to give what, benzene diazonium salt, to give what, benzene diazonium salt. ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे एक्स क्या हो सकता है, C L minus, B R minus, H S O four minus और यहाँ पे बी एफ फोर माइनस हो सकता है, ठीक है ना। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। चलिए हम बात करते हैं इसके मैकेनिज्म के बाद के ऊपर बात करते हैं, ठीक है ना। इसको आप लोग पहले नोट कर लीजिए। तो बच्चों हम बात कर रहे हैं यहाँ पे क्या, इसके मैकेनिज्म के बारे में, ठीक है ना। देखिए ध्यान से यहाँ पे मैकेनिज्म, हम यहाँ पे क्या लेते हैं, N A N O two plus H C L लेते हैं, ठीक है ना। ये दोनों आपस में reaction करता है और यहाँ पे क्या बना देगा आपका, H N O two plus H N O two plus N A C L बना देगा। ये आपको ध्यान रखना है। एच एन ओ टू जो होता है ना वो क्या होता है आपका, एच एन ओ टू को बोलते हैं हम लोग क्या, H N O two is nitrous acid, ठीक है ना, जो कि क्या होता है यहाँ पे ये अनस्टेबल होता है, ठीक है ना। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, जब इसको इसका यूज करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसी समय में N N O two plus H से लेते हैं और इसको बना लेते हैं हम लोग क्या, nitrous एसिड को बना लेते हैं, ठीक। अब एच एन ओ टू क्या है, एसिड है, एच प्लस देगा, जाहिर सी बात है। तो देखिए ध्यान से पे H N O two gives what, H plus plus N O two पे माइनस, ठीक है ना। कोई दिक्कत है यहाँ तक। एच एन ओ टू क्या है, एसिड है, एच प्लस देगा, ठीक है ना। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे एच एन ओ टू के स्ट्रक्चर के बारे में, तो ये होता है इसका स्ट्रक्चर, ठीक। अब यहाँ पे क्या होता है, सुनिएगा ध्यान से बच्चों, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। ओ के पास में यहाँ पे क्या है, लोन पेयर, ये क्या करता है, यहाँ से एच प्लस गेन कर लेता है। एच एन ओ टू में क्या होता है, ओ एच होता है। एच एन ओ टू में क्या होता है, एक ओ एच ग्रुप होता है, ठीक है ना। वो ओ एच ग्रुप क्या करता है, यहाँ पे एच प्लस को गेन कर लेता है और वाटर बन जाता है, ठीक। तो वाटर यहाँ पे क्या होगा, गुड लिविंग ग्रुप होगा, H two O positive and double bond O, ठीक है ना। इसको बोलते हैं क्या, सेल्फ प्रोटोनेशन, ठीक है ना। जैसे वाटर होता है ना, वाटर भी क्या होता है, सेल्फ प्रोटोनेटेड फॉर्म में होता है। मतलब ये जो वाटर है ना, ये वाटर, ठीक है ना, ये वाटर जो है बच्चों यहाँ पे ये H प्लस देगा यहाँ पे, क्या देगा ये, H प्लस देगा, और ये जो है ना वाटर, ये H प्लस को गेन कर लेता है। यहाँ पे क्या बनाता है ये, एच थ्री ओ प्लस बना देता है यहाँ पे, एच थ्री ओ प्लस बना देता है यहाँ पे। ये H प्लस दिया और यहाँ पे साथ में क्या बन जाएगा यहाँ पे ओ एच माइनस, ठीक है ना। तो वाटर भी क्या होता है आपका सेल्फ प्रोटोनेटेड फॉर्म में होता है, ठीक है ना। उसी तरह यहाँ पे एच एन ओ टू क्या किया, H प्लस दिया और ये खुद H प्लस को गेन कर लिया, क्योंकि इसके पास भी क्या है ओ एच ग्रुप है, जैसे वाटर के पास में भी क्या है ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक। यह बन गया वाटर, वाटर क्या है गुड लिविंग ग्रुप है। अब यहाँ से ये बाहर निकलेगा, ठीक, जैसे बाहर निकला तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, एन पे आ जाएगा क्या positive charge, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन लेके बाहर निकलेगा। आ गया positive charge, N O positive, N O positive, इसको क्या बोलते हैं nitrosonium ion. N O plus क्या है यहाँ पे nitrosonium, nitrosonium ion, N O plus क्या है यहाँ पे nitrosonium ion, N O plus, ठीक है ना। कोई दिक्कत है यहाँ तक बच्चों? देखिए ध्यान साहब, ये क्या है ना रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड, ठीक है, ये क्या है आपका रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड एन ओ प्लस। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्या हुआ, N N O two plus H C L gives what H N O two. यहाँ पे क्या हो गया सिंपल सा एन ए प्लस हुआ, एन ओ टू माइनस हो गया, H plus C L minus exchange हो गया, N A plus C L minus बन गया वहाँ पे, और यहाँ पे एच एन ओ टू बन गया यहाँ पे nitrous acid. H N O two क्या दिया यहाँ पे, एच प्लस दिया, यहाँ पे कैसे काम कर रहा है, act as acid, act as an acid, यहाँ पे ये एसिड की तरह काम कर रहा है, ठीक। और ये यहाँ पे कैसे काम कर रहा है, एज अ बेस काम कर रहा है, एक्ट एज बेस, या बेस की तरह काम करता है एच एन ओ टू, ठीक है ना। वाटर दिया, एच प्लस गेन किया तो वाटर बन गया यहाँ पे। वाटर क्या होता है गुड लिविंग ग्रुप होता है, तुरंत बाहर निकल जाएगा, और यहाँ पे क्या बना देगा एन ओ प्लस। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको ध्यान रखना है, N O plus nitrosonium ion बनता है, N O plus nitrosonium ion का फॉर्मेशन होता है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। मतलब ये क्या हुआ बच्चों यहाँ पे सिंपल सा ये समझिएगा यहाँ पे कि जो एच एन ओ टू होगा, H N O two, H N O two gives what N O plus, N O plus देगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। एच एन ओ टू क्या देगा यहाँ पे, एन ओ प्लस देगा, नाइट्रोसोनियम आयन देगा। ये आपका पता है ना क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, दिस इज व्हाट इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना है कि nitrous acid will give what N O plus nitrosonium ion देगा यहाँ पे, ठीक। अब यहाँ पे क्या हुआ देखिए ध्यान से, यहाँ पे बेंजीन है, यहाँ पे एन एच टू पे प्लस एन एच टू हो गया यहाँ पे, इसके पास में क्या है lone pair, N double bond O, N पे क्या है Positive charge, ये अपना लोन पेयर इसको कोऑर्डिनेट कर दिया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका पी एच और यहाँ पे एन एच टू पे positive N double bond O, ठीक। यहाँ से क्या कीजिए, एच प्लस को बाहर निकाल दीजिए, तो यहाँ से हो जाएगा माइनस का एच प्लस, ठीक। तो क्या बन गया यहाँ पे P H N H N double bond O, ये बन गया आप सिंपल सा। ये जो बना आपका यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या करवा, करवा दीजिए सिंपल सा टॉटोमेरिज्म, ठीक है ना। यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका टॉटोमेरिज्म। तो इसमें क्या होता है टॉटोमेरिज्म में, डबल बॉन्ड यहाँ पे आता है और ये जो एच है ना यहाँ पे जाता है, जैसे होता है ना कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म, ठीक है ना। तो यहाँ पे वही काम हो रहा है, टॉटोमेरिज्म हो जा रहा है, ठीक। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा पी एच एन, ठीक, और यहाँ पे एच डबल बॉन्ड एन और यहाँ पे ओ पे आ जाएगा क्या, एच आ जाएगा। ये एच यहाँ से जा चुका है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। ये बन गया यहाँ पे। अब यहाँ फिर से वापस क्या आ गया बच्चों, ओ एच आ गया। तो बताइए यहाँ पे ओ एच क्या करेगा, यहाँ पे एच प्लस को गेन कर लेगा। ओ एच क्या किया यहाँ पे, एच प्लस को गेन किया यहाँ पे। Water is a good leaving group, P H N double bond N और यहाँ पे ओ एच टू पे पॉजिटिव। वाटर क्या है यहाँ पे गुड लिविंग ग्रुप है, तुरंत बाहर निकल जाएगा, ठीक। वाटर जैसे बाहर निकला बताइए यहाँ पे क्या बन गया, P H N double bond N और एन पे positive charge. Water good leaving group बाहर निकला, एन पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा यहाँ पे, ठीक। अब यहाँ पे एन के पास में क्या है, लोन पेयर, ये यहाँ पे बैक बॉन्डिंग कर दिया, इसको स्टेबल कर दिया, ठीक। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका P H N triple bond N और एन पे क्या आ गया, पॉजिटिव, ठीक है ना। कोई दिक्कत है यहाँ तक। बेंजीन डायजोनियम, इसको बैलेंस करने कौन आ जाएगा यहाँ पे, सी एल माइनस आ जाएगा, एच से ना यहाँ पे एन सी एल, ठीक है। ये इसका क्या है, कंप्लीट मैकेनिज्म है। तो बच्चों आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है सिंपल सा क्या कि एच एन ओ टू क्या देगा यहाँ पे, नाइट्रोसोनियम आयन देना, ये बहुत important point. H N O two gives what, nitrosonium ion N O plus, ठीक है ना। N O plus as electrophile यहाँ पे अटैक किया, ठीक है ना। ये बना यहाँ पे, यहाँ से ये एच प्लस लूज कर दिया, अटैक किया, एन पे आया पॉजिटिव चार्ज, एन क्या किया यहाँ से एच प्लस लूज कर दिया, यहाँ पे हो गया टॉटोमेरिज्म, फिर से वापस क्या बन गया, ओ एच बन गया यहाँ पे, O H H plus medium कैसा एसिडिक है, एच प्लस गेन करेगा, वाटर एज लिविंग ग्रुप बाहर निकल जाएगा वहाँ पे, एन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, देखिए तो यहाँ पे बैक बॉन्डिंग हो गया, यहाँ पे क्या बन गया, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का फॉर्मेशन हो गया। सिंपल सा स्टेप है, ज़्यादा कोई टफ नहीं है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ध्यान बस आपको ये रखना है यहाँ पे कि H N O two gives what, N O plus देगा, ठीक। और जब वहाँ पे वन डिग्री अमीन होगा, one degree, one degree primary मतलब प्राइमरी एरोमेटिक अमीन्स हुआ, प्राइमरी एरोमेटिक अमीन्स हुआ, तो वो हमें यहाँ पे क्या देगा आपका, बेंजीन diazonium क्लोराइड देगा, बेंजीन diazonium salt देगा। ये आपको ध्यान रखना, ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आ रही बात समझ में यहाँ तक? हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। अब हम लोग पढ़ने वाले क्या, इसका बेंजीन diazonium क्लोराइड का केमिकल रिएक्शन पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए इसको नोट कीजिए, फिर आगे हम बात करते हैं। हाँ बच्चों, अब यहाँ पे मैं एक छोटा सा चीज़ बताता, बताना चाह रहा हूँ आपको। देखिए ध्यान से, यहाँ पे वो छोटा सा चीज़ क्या है कि अब यहाँ पर हम लोग क्या लेते हैं, बेंजीन मतलब एनिलीन लेते हैं हम लोग, aniline on reaction with N A N O two plus H C L zero to five degree centigrade, ठीक है ना। इस temperature पे, ठीक है ना, यहाँ पे क्या बनता है आपका बेंजीन diazonium क्लोराइड, ठीक है ना। और ये क्या होता है यहाँ पे, स्टेबल होता है। This is what stable at this temperature. इस temperature पे क्या होता है, ये आपका स्टेबल होता है, ठीक है ना। क्यों स्टेबल होता है, तो ध्यान रखना है यहाँ पे, ड्यू टू रेजोनेंस, ठीक है ना। यहाँ पे कैसे हुआ रेजोनेंस समझिएगा। यहाँ पे बेंजीन diazonium क्लोराइड है, आप जानते हैं कि एन टू जो होता है ना वो गुड लिविंग ग्रुप होता है, ठीक है ना। जैसे ये बनता है यहाँ से N two plus, N two plus बाहर निकल जाता है यहाँ पे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि यहाँ पे जो आपका एन टू प्लस है ना वो क्या करता है, बेंजीन के साथ में रेजोनेंस कर लेता है। तो रेजोनेंस करने की वजह से अब यहाँ पे जो C N bond single bond था ना, अब वो क्या हो चुका है आपका यहाँ पे डबल बॉन्ड हो चुका है। क्या हो चुका है यहाँ पे, डबल बॉन्ड हो चुका है, ठीक है, कोई दिक्कत है यहाँ तक। और फिर ये आगे रेजोनेंस कर जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे ये आपका क्या हो चुका है बच्चों, positive charge, double bond N, double bond N negative, N पे पॉजिटिव, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। फिर ये रेजोनेंस क्या यहाँ पे आगे इस तरह से, यहाँ पे क्या बन जाएगा, N double bond N negative positive, ठीक है ना। यहाँ पे डबल बॉन्ड करेक्टर आ चुका है, जिसकी वजह से यहाँ पे ध्यान रखना आपको, जिसकी वजह से यहाँ पे, यहाँ पे क्या आ गया है, डबल बॉन्ड करेक्टर आ चुका है। तो जिसकी वजह से बच्चों यहाँ पे क्या होगा, ये जो होगा ना स्टेबल होगा, बॉन्ड स्ट्रांग होगा, टूटेगा ही नहीं, बॉन्ड स्ट्रांग होगा, टूटेगा ही नहीं, ठीक है। इस temperature पे नहीं टूटेगा, जीरो टू फाइव डिग्री पे वो ब्रेक नहीं करता है, ठीक है ना। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है बच्चों। अगर हम बात करें यहाँ पे नेक्स्ट, अगर हम बात करें यहाँ पे आर एन एच टू मतलब one degree aliphatic amines, one degree aliphatic, 1 degree aliphatic amines की बात करें, 1 डिग्री एलिफैटिक एमीन्स का reaction जब करते हैं हम लोग एच एन ओ टू के साथ में, ठीक है ना, 0 टू 5 डिग्री सेंटीग्रेड, तो यहाँ पे क्या होता है एक्चुअल में, यहाँ बनता है R N two plus C L minus, ठीक है ना। ये क्या होता है यहाँ पे अनस्टेबल होता है, अनस्टेबल, ठीक है ना, क्यों यहाँ पे कोई रेजोनेंस तो है नहीं जो इस बॉन्ड में डबल बॉन्ड का क्रिएट कर दे, वहाँ पे संभव नहीं है। यहाँ पे एन टू प्लस क्या होता है, यहाँ पे गुड लिविंग ग्रुप होता है, तुरंत ये बाहर निकल जाता है, ठीक है ना, बाहर निकलता है। यहाँ पे क्या बन गया, यहाँ पे आर पॉजिटिव और यहाँ पे वाटर, यहाँ पे क्या करता है ओ एच, अल्कोहल बना देता है आप, ये आपको ध्यान रखना है आप, ठीक है। मतलब यहाँ पे अगर 1 डिग्री अमीन लेते हैं, 1 डिग्री एलिफैटिक अमीन लेते हैं, यहाँ पे C H three N H two लेते हैं हम लोग, ठीक है ना, प्लस एच एन ओ टू लेते हैं हम लोग, H N O two, zero to five degree, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका C H three O H बन जाएगा, मिथनॉल बन जाएगा। अगर यहाँ पे हम लोग लेते हैं क्या C H three C H two N H two plus H N O two, ठीक, जीरो टू फाइव डिग्री, यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका C H three C H two O H. यहाँ पे ध्यान रखना आपको अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है ना। 1 डिग्री एलिफैटिक अमीन से क्या बनेगा यहाँ पे आपका अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। When 1 degree aliphatic amines on reaction with H N O two, ठीक है ना, nitrous acid at 0 to 5 degree centigrade to give what unstable alkyl diazonium chloride, unstable देगा ये, ठीक है ना। तुरंत यहाँ से क्या हो जाएगा, एन टू गैस बाहर निकल जाएगा, तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, एन टू गैस मिलेगा, ठीक है ना। डायल्यूट फॉर्म में है ही है, वाटर होगा यहाँ पे, वाटर जाकर अटैक कर देगा, यहाँ पे क्या बन जाएगा, अल्कोहल बन जाएगा यहाँ पे। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। कोई दिक्कत यहाँ तक बच्चों? मतलब यहाँ पे क्या हुआ, सिंपल सा क्या कि अगर यहाँ पे 1 डिग्री एलिफैटिक एमीन्स लेते हैं, ठीक है ना, तो वहाँ पे हमें क्या मिलेगा, अल्कोहल मिलेगा। लेकिन अगर 1 डिग्री aromatic एमीन्स लेते हैं तो वहाँ पे हमें क्या मिलेगा, बेंजीन diazonium salt मिलेगा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है बच्चों। इसको नोट कीजिए, फिर आगे बात करते हैं। तो बच्चों अब यहाँ बात करने वाले हैं क्या, physical properties of what benzene diazonium chloride and benzene diazonium tetrafluoroborate के बारे में। छोटा सा है टॉपिक, ठीक है, देख लीजिए यहाँ पे जो बेंजीन diazonium क्लोराइड होता है बच्चों, वो क्या होता है आपका कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, मतलब इसका कोई रंग नहीं होता है, ठीक है ना, और ये सॉलिड फॉर्म में होता है, तो कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड फॉर्म में होता है, ठीक है ना। ये क्या होता है, पानी में सॉल्युबल होता है, वाटर सॉल्युबल होता है। बेंजीन diazonium क्लोराइड क्या होता है बच्चों, यहाँ पे पानी में सॉल्युबल होता है, ठीक है ना।
कोल्ड वाटर में ये स्टेबल होता है, लेकिन जब इसको हीट करते हैं वाटर के साथ में, ठीक है ना, तो यहाँ पे ये reaction कर जाता है। But reacts with what, water when warmed. जब इसको हम लोग वाटर के साथ में गर्म करते हैं ना, तो ये reaction करके बनाता है क्या, फिनॉल का फॉर्मेशन कर देता है। मैं आगे बताऊंगा जस्ट इसको, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट क्या यहाँ पे, decomposes easily in the dry state. जब इसको सूखा स्टेट में डालते हैं ना, तब ये क्या करता है, डिकम्पोज कर जाता है, यहाँ पे ब्रेक कर जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है बच्चों, बेंजीन, बेंजीन डायजोनियम टेट्राफ्लोरोबोरेट, ये क्या होता है, पानी में इनसॉल्युबल होता है, वाटर इनसॉल्युबल होता है, जबकि ये क्या होता है, वाटर सॉल्युबल होता है, वाटर सॉल्युबल वाटर इनसॉल्युबल, ठीक है ना। कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है ये बच्चों, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होगा, ये stable at the room temperature, room temperature भी ये क्या होता है आपका, स्टेबल होता है। Benzene tetrafluoroborate, sorry benzene diazonium tetrafluoroborate, ये क्या होता है आपका, रूम टेम्परेचर पे स्टेबल होता है, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना, ये इसका फिजिकल प्रॉपर्टीज है। मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, सुनिए ध्यान से। यहाँ पे बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, ठीक है ना, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड ये कलरलेस, ठीक है ना, क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, वाटर में ये सॉल्युबल होता है, वाटर में क्या होता है, सॉल्युबल होता है। कोल्ड वाटर में ये स्टेबल होता है, लेकिन जब इसको हम लोग वाटर में रख के उसको हीट करते हैं तो वो वहाँ पे reaction कर जाता है, ठीक है ना। और ड्राई स्टेट में ये क्या करता है, डिकम्पोज कर जाता है। कोई दिक्कत है यहाँ तक बच्चों? यहाँ पे क्या है, बेंजीन डायजोनियम टेट्राफ्लोरोबोरेट के बारे में, ये क्या होता है, वाटर में इनसॉल्युबल होता है और रूम टेम्परेचर पे स्टेबल होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। चलिए हम बात करते हैं यहाँ पे क्या, chemical reactions of what, benzene diazonium salt के बारे में, ठीक है। तो बच्चों अब यहाँ पे बात करने वाले क्या, chemical reactions के बारे में, ठीक है ना। Chemical reactions of what, benzene diazonium salt के बारे में। तो ये दो तरह का reaction शो करता है। क्या, एक में क्या होता है कि जब यहाँ पे जो डाइजो ग्रुप होता है ना, वो यहाँ पे आपका क्या होता है, एलिमिनेट हो जाता है, बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। और दूसरा reaction क्या शो करता है यहाँ पे, जब वो डाइजो ग्रुप उसी में कंपाउंड में, उसी कंपाउंड में प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। तो दो तरह का यहाँ पे reaction शो करता है। पहला में क्या होता है कि इसे एन टू जो होता है ना, वो लिविंग ग्रुप के तौर पे वो बाहर निकल जाता है। तो पहला पढ़ने वाले क्या, reactions involving displacement of the what, nitrogen, ठीक है बच्चों। तो देखिए ध्यान यहाँ पे, यहाँ पे पहला हम लोग पढ़ेंगे क्या बच्चों, यहाँ पे reactions, reactions involving displacement, reactions involving displacement of nitrogen, ठीक है ना। तो देखते हैं इसमें पहला reaction क्या होता है बच्चों यहाँ पे, Sandmeyer's reaction, Sandmeyer's reaction, ठीक है ना। सैंडमेयर्स reaction में क्या होता है सुनिएगा ध्यान से बच्चों। आप जब यहाँ पे हम लोग बेंजीन diazonium क्लोराइड लेते हैं, N two plus C L minus, benzene diazonium chloride, ठीक, इसका रिएक्शन करवाते हैं हम लोग किसके साथ में, कॉपर के, कॉपर सॉल्ट के साथ में, C U C L plus H C L लेते हैं, या C U B R H B R लेते हैं हम लोग, ठीक है ना। या तीसरा हम लोग क्या ले सकते हैं यहाँ पे, C U C N K C N लेते हैं हम लोग बच्चों, ठीक है ना। तो यहाँ पे सिंपल से क्या करना है आपको, एन टू को बाहर निकालना है, सी एल को इसमें जोड़ देना है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, क्लोरोबेंजीन बनेगा यहाँ पे, और यहाँ पे क्या बनेगा आपका ब्रोमोबेंजीन, और यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका साइनोबेंजीन, ठीक है ना। सी एन माइनस आएगा, यहाँ पे अटैक करके एन टू प्लस को बाहर निकाल देगा, सिंपल था। क्यों, N two is a very good leaving group, ठीक है ना। इसको क्या बोलते हैं सैंडमेयर्स reaction, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे ध्यान रखना है कि सैंडमेयर में क्या करते हैं हम लोग, कॉपर का सॉल्ट लेते हैं। ये क्या है, क्यूप्रस क्लोराइड, क्यूप्रस ब्रोमाइड, ठीक है ना। कोई दिक्कत नहीं आता बच्चों यहाँ पे। तो यहाँ पे ये आपको क्यूप्रस cyanide यहाँ पे लेते हैं हम लोग। तो इसमें क्या करना है, सैंडमेयर्स मतलब सॉल्ट लेना है, कॉपर का सॉल्ट लेना है, ठीक। C U C L plus H C L, C U B R plus H B R, C U C N plus K C N लेते हैं हम लोग, ठीक है ना। सेकेंड क्या है बच्चों यहाँ पे, गैटरमैन reaction, गैटरमैन्स reaction, ठीक है ना। इसमें हम लोग क्या लेते हैं, कॉपर मेटल लेते हैं, कॉपर पाउडर लेते हैं, सॉल्ट नहीं लेते हम लोग। तो यहाँ पे benzene diazonium chloride N two plus C L minus, और यहाँ पे क्या ले लिया हमने, C U plus H C L, और यहाँ पे C U plus H B R लेते हैं, ठीक। तो यहाँ पे क्या बनता है आपका क्लोरोबेंजीन, और यहाँ पे क्या बनेगा आपका ब्रोमोबेंजीन बनेगा, ये आपको ध्यान रखना, गैटरमैन्स reaction, ठीक है ना। तो गैटरमैन में क्या होगा यहाँ पे, benzene diazonium chloride on reaction with what, copper metal, copper powder, ठीक है ना। यहाँ पे सॉल्ट नहीं होता है, ये आपका सॉल्ट नहीं होता, क्या होता है यहाँ पे, कॉपर मेटल होता है, कॉपर पाउडर फॉर्म में होता है। तो copper plus H C L या copper plus H B R to give what, chlorobenzene और ब्रोमोबेंजीन, ये आपका यहाँ पे बनाता है, ठीक है बच्चों। यहाँ पे कोई दिक्कत है यहाँ तक, बी हो गया। सी की बात करें यहाँ पे हम लोग, when benzene diazonium chloride on reaction with K I, K I यहाँ पे क्या देगा आपका, आयोडोबेंजीन, क्या बन जाएगा यहाँ पे, आयोडोबेंजीन बन जाएगा, ठीक है ना। के प्लस होगा, आई माइनस होगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, आयोडोबेंजीन बन जाएगा। डी की बात करें यहाँ पे, उसको बोलते हैं हम लोग क्या, Balz Schiemann reaction, Balz बल्ज सीमैन reaction. इसमें क्या करते हैं हम लोग, फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन करते हैं। कैसे? When benzene diazonium chloride N two plus C L minus, इसका जैसे अगर बात करें किसके साथ में, एच बी एफ फोर के साथ में, ठीक है ना। टेट्राफ्लोरोबोरिक एसिड को बोलते हैं, tetrafluoroboric acid, tetrafluoroboric acid, tetrafluoroboric acid बोलते हैं। यहाँ पे क्या होता है बेसिकली, देखिए H plus और बी एफ फोर माइनस हो गया यहाँ पे एसिड है, तो यहाँ से क्या होता है एच सी एल बाहर निकलता है और ये बी एफ फोर माइनस यहाँ पे जुड़ जाता है। तो यहाँ पे आप जानते हैं कि जो बेंजीन डाइजोनियम टेट्राफ्लोरोबोरेट जो होता है वो रूम temperature पे क्या होता है, स्टेबल होता है। ये क्या आपका यहाँ पे रूम temperature पे क्या है, ये स्टेबल है। जब इसको हम लोग tetrafluoroboric acid benzene diazonium tetrafluoroborate को हीट करते हैं, बेंजीन डाइजोनियम टेट्राफ्लोरोबोरेट को हीट करते हैं ना, तो वहाँ पे क्या बनाता है आपका यहाँ पे फ्लोरोबेंजीन एन टू बाहर निकलता है प्लस बी एफ थ्री बनाता है। ये आपको ध्यान रखना है। तो क्या बोलते हैं, बेंजीन बल्ज सीमैन reaction बोलते हैं, ठीक है बच्चों। तो when benzene diazonium chloride on reaction with, इसको क्या बोलते हैं, टेट्राफ्लोरोबोरिक एसिड, टेट्राफ्लोरोबोरिक एसिड, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बनाता है आपका बेंजीन डाइजोनियम टेट्राफ्लोरोबोरेट बनाता है। हीट करते हैं यहाँ पे क्या बन जाए आपका फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है ना। ये आपका reaction हो गया Sandmeyer's reaction, Gattermann reaction, Balz, Balz reaction and यहाँ पे क्या आपका reaction with what K I, ये आपको ध्यान रखना है। तो एक बार फिर से मैं बोल रहा हूँ, सुनिएगा ध्यान से। Benzene diazonium chloride on reaction with C U C L plus H C L, C U B R plus H B R, C U C N plus K C N gives what, chlorobenzene, bromobenzene, cyanobenzene. इसे क्या बोलते हैं हम लोग, Sandmeyer's reaction. When benzene diazonium chloride reacts with what, copper plus H C L gives what, chlorobenzene, copper plus H B R gives what, bromobenzene, ये देगा यहाँ पे, ठीक है ना। बल्ज सीमेंटेशन में क्या होता है बच्चों यहाँ पे, when benzene diazonium chloride reacts with what, H B F four tetrafluoroboric acid, tetrafluoroboric acid to give what, benzene diazonium tetrafluoroborate, benzene diazonium, benzene diazonium tetrafluoroborate. जब इसको हीट करते हैं आपको पता है ना ये स्टेबल होता है रूम temperature पे। टेट्राफ्लोरोबोरिक एसिड क्या होता है आपका, benzene diazonium tetrafluoroboric, tetra, tetrafluoroborate, sorry, benzene diazonium tetrafluoroborate, ये क्या होता है आपका यहाँ पे रूम temperature पे स्टेबल होता है। जब इसको हीट करते हैं तो यहाँ पे क्या बनाता है आपका, फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन करता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। तो यहाँ पे अगर बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड के आई के साथ reaction किया तो यहाँ पे क्या बना देगा आपका, आइडोबेंजीन का फॉर्मेशन कर देगा, ठीक है ना बच्चों। यहाँ पे, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ एक बार चीज, सुनिएगा ध्यान से। यहाँ पे वहाँ पे ऐसे लिख दिया बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड और यहाँ पे लिख दिया क्या एच बी एफ फोर और हीट कर दिया, ऐसे लिख देगा आपको, ठीक है ना। Benzene diazonium chloride react with H B F four heat कर दिया आप, तो आपको सीधे क्या बनाना है, आपको यहाँ पे फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन करना है। क्या बनाना है यहाँ पे आपको, फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन कर देना है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। चलिए हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे कुछ और भी reaction है इसके, उसके बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक है बच्चों। देखते हैं बच्चों यहाँ पे कुछ और भी reaction है यहाँ पे इसके। फिफ्थ नंबर का benzene diazonium chloride on reaction with H two O ten degree centigrade, ठीक है। जस्ट वार्म करते हैं इसको, गर्म करते हैं हम लोग, तो यहाँ पे क्या बन जाता है आपका, फिनॉल का फॉर्मेशन हो जाता है। क्या बनता है बच्चों यहाँ पे, फिनॉल का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है ना। Next, when benzene diazonium chloride on reaction with H three P O two, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, फॉस्फीनिक एसिड। ये क्या आपका यहाँ पे फॉस्फीनिक एसिड, ये हम लोग यहाँ पे क्या लेते हैं, ethanol, C H three C H two O H, ये क्या आपका यहाँ पे इथेनॉल है, ठीक है ना। जब इसका reaction करवाते हैं किसके साथ, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड के साथ, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड के साथ में, ठीक है ना। तो फॉस्फीनिक एसिड ये क्या होता है यहाँ पे ना, माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट होता है। क्या होता है बच्चों यहाँ पे, ये दोनों के दोनों क्या होता है यहाँ पे, mild reducing, mild reducing agent होता है, ठीक। ये क्या करेगा, इसको रिड्यूस करेगा, मतलब वहाँ पे H को जोड़ देगा। यहाँ पे क्या बनता है आपका, बेंजीन बनता है, और ये खुद ऑक्सीडाइज होता है किसमें, H three P O three में ऑक्सीडाइज हो जाता है, ठीक। ये भी इसको ऑक्सीडाइज करेगा, सॉरी रिड्यूस करेगा, तो यहाँ पे क्या बनाता है आपका, बेंजीन बनाता है, प्लस यहाँ पे क्या बनाता है आपका, C H three C double bond O H aldehyde बनाता है यहाँ पे, अल्डिहाइड। ये आपको ध्यान रखना है बच्चों। यहाँ पे क्या करेगा वो कि benzene diazonium chloride on reaction with what, ethanol to give what, benzene, मतलब ए प्लस बी, ठीक है ना। And B on reaction with what, dilute N O H, मतलब वो क्या करवा रहा है यहाँ पे, अल्डोल कंडेंसेशन reaction करवा रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना होगा। या यहाँ पे क्या लिख देगा आपको, ये जो बी बनाया है ना, यहाँ पे लिख देगा क्या, I two plus N O H. क्या यहाँ पे बी आयोडोफॉर्म टेस्ट शो करेगा? बिल्कुल करेगा यहाँ पे आयोडोफॉर्म टेस्ट। क्या ये आपका two four D N P test show करेगा? बिल्कुल करेगा। क्या ये, क्या ये आपका टॉलेंस टेस्ट शो करेगा? बिल्कुल करेगा। क्या ये फेलिंग टेस्ट शो करेगा? बिल्कुल करेगा। तो ये सब यहाँ पे सवाल आ सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। और सेवेंथ नंबर बच्चों यहाँ पे क्या है, एक इम्पॉर्टेंट है reaction, benzene diazonium chloride On reaction with benzene diazonium chloride on reaction with what? H B F four tetrafluoroboric acid to give what? यहाँ पे हीट नहीं कर रहे इसको हम लोग, क्या देगा यहाँ पे एन टू प्लस और बी एफ फोर माइनस, ठीक है ना। ये क्या होता है, स्टेबल होता है रूम temperature पे, ठीक। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कॉपर पाउडर और एन ए एन ओ टू के साथ में इसको हम लोग हीट कर देते हैं, copper plus N A N O two. तो यहाँ पे क्या बनाता है आपका ये, ध्यान रखिएगा यहाँ पे एन ओ टू नाइट्रोबेंजीन का फॉर्मेशन कर देता है, नाइट्रो बेंजीन का ये फॉर्मेशन कर देता है। ये आपको यहाँ पे ये सात क्वेश्चन ध्यान रखना है, सिंपल सा reaction है। Benzene diazonium chloride on reaction with what? C U C L plus H C L, C U B R plus H B R, C U C N plus K C N, ठीक है ना। सैंडमेयर reaction हो गया यहाँ पे, क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, साइनोबेंजीन बनाया यहाँ पे, ठीक है ना। Benzene diazonium chloride on reaction with what? Copper plus H C L to give what? Chlorobenzene. Copper plus H B L gives what? Bromobenzene. ये आपको ध्यान रखना से क्या बोलते हैं हम लोग, गैटरमैन्स reaction बोलते हैं। बल्ज सीमेंट reaction क्या बोल-, क्या होता है यहाँ पे? When benzene diazonium chloride on reaction with what? H B F four tetrafluoroboric acid to give what? Benzene diazonium tetrafluoroborate, which on heating gives what? Fluorobenzene, ठीक। Benzene diazonium chloride on reaction with what? K I, potassium iodide to give what? Iodobenzene, ठीक है ना। When benzene diazonium chloride on reaction with what? Warm water, warm water, ठीक है ना, to give what? Phenol. When benzene diazonium chloride on reaction with what? Mild reducing agent H three P O three and ethanol to give what? Benzene, ठीक। When benzene diazonium chloride on reaction with what? H B F four to give what? Benzene diazonium, benzene diazonium tetrafluoroborate, which further reacts with what? Copper A and N A N O two sodium nitrite, ठीक है ना, on heating gives what? Nitrobenzene. ये आपको reaction यहाँ पे सात reaction आपको कंठस्ली इसको याद रखना है। हम डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं बच्चों, यहाँ पे डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। इसलिए मैं इसे एक बार ना इसका समरी करता हूँ ताकि आपको अच्छे से और याद हो जाए आपको। बच्चों यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं यहाँ पे इसके समरी के बारे में, ठीक है ना। तो समरी क्या हुआ यहाँ पे, सुनिएगा ध्यान से। When benzene diazonium chloride, ठीक है, benzene diazonium chloride N two plus C L minus, ठीक है ना, on reaction with C U C L plus H C L to give what? Chlorobenzene, ठीक है ना। C U B R plus H B R, यहाँ पे क्या बनता है आपका? ब्रोमोबेंजीन, ठीक है। इसके बाद C U C N plus K C N, C U C N plus K C N, यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, सी एन लग जाएगा यहाँ पे, साइनोबेंजीन का फॉर्मेशन, ठीक है ना। तो क्या बोलते हैं हम लोग, सैंडमेयर्स reaction, ये आपको डायरेक्टली याद रखना है। इसके बाद copper plus H C L to give what, chlorobenzene, copper plus H B R to give what बच्चों यहाँ पे ब्रोमोबेंजीन, ठीक है ना। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पे क्या है आपका, देखिए जानता हूँ यहाँ पे K I to give what, iodobenzene, ठीक है ना। इसके बाद के आई के बाद यहाँ पे क्या आपका एच बी एफ फोर और इसको हीट कर दें, तो यहाँ पे क्या बन गया आपका फ्लोरोबेंजीन बन गया, ठीक है ना। इसके बाद अगर हम लेते हैं यहाँ पे H three P O two, क्या बन जाएगा यहाँ पे, सीधे बेंजीन बन जाएगा। हम यहाँ पे क्या लेते हैं, H three P O two हो गया यहाँ पे, और क्या लिया हमने यहाँ पे ethanol, C H three C H two O H ले लिया हम लोग यहाँ पे, क्या बन जाएगा आपका बेंजीन, और यहाँ पे क्या बनेगा साथ में H three P O three, और यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका अल्डिहाइड बन जाएगा। ये यहाँ पे स्टार लगा लीजिए, ये इंपॉर्टेंट reaction है, अल्डिहाइड आगे reaction करवा सकता है वो, ठीक है ना। इसके बाद वार्म वाटर लिखा होगा या H two O ten degree ऐसे भी लिख देता है यहाँ पे वार्म वाटर, बताया थे ना जस्ट कोल्ड वाटर में स्टेबल होता है, फिर वार्म वाटर में क्या होता है ये अनस्टेबल होता है, मतलब वहाँ पे वो reaction करता है और क्या बनाता है यहाँ पे फिनॉल का फॉर्मेशन कर लेता है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना। इसके बाद फर्स्ट में एच बी एफ फोर लेते हैं हम लोग, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे बेंजीन डाइजोनियम टेट्राफ्लोरोबोरेट बन जाएगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे copper N A N O two heat करेंगे यहाँ पे, तो क्या बन जाएगा आपका यहाँ पे नाइट्रोबेंजीन बन जाएगा। क्या बन जाएगा यहाँ पे आपका नाइट्रोबेंजीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है बच्चों। ये आपका क्या हो गया यहाँ पे reactions involving the what displacement of nitrogen, मतलब यहाँ से एन टू यहाँ से बाहर निकल रहा है और यहाँ पे क्या जुड़ रहा है आगे सी एल जुड़ रहा है, B R C N C L B R I F. तो यहाँ पे देखे जाते बच्चों यहाँ पे इस मेथड से हम लोग यहाँ पे fluorobenzene, chlorobenzene, bromobenzene, iodobenzene, cyanobenzene ये तो बनाए यहाँ पे, फिनॉल बनाए, नाइट्रोबेंजीन बनाए यहाँ पे, और साथ में बेंजीन का फॉर्मेशन किए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट reaction है बच्चों, ठीक है ना। तो ये आपका पहला वाला जो पार्ट है ना वो आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है, reactions involving the displacement of what nitrogen group, nitrogen, ठीक है ना। अब यहाँ पे बात करने वाले हैं क्या, reactions involving the retention of diazo group.
ठीक है ना। यहाँ तो नोट कीजिए, फिर आगे हम बात करते हैं। तो बच्चों अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं क्या, reactions involving the what in, uh, retention of what diazo group, ठीक है ना। Reaction involving the what retention of diazo group, मतलब इसको क्या बोलते हैं हम लोग, coupling reaction के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि जब बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का reaction फिनॉल के साथ करते हैं हम लोग, ठीक है ना, बेसिक मीडियम में पीएच यहाँ पे क्या होता है नाइन टू टेन होता है, तो यहाँ पे क्या बनता है आपका पैरा हाइड्रोक्सी एजो बेंजीन का फॉर्मेशन होता है, जो कि यहाँ पे क्या होता है ये ऑरेंज कलर का डाई होता है, ठीक है ना। कैसे होता है जैसे हम लोग देखते हैं, यहाँ पे क्या लिखा है देखिए जानते हैं, when benzene diazonium chloride, benzene diazonium chloride reacts with the phenol, जिसमें क्या होता है कि फिनॉल जो होता है ना, फिनॉल मॉलिक्यूल अपने पैरा पोजीशन पे, ठीक है ना, अपने पैरा पोजीशन में क्या करता है, diazonium salt के साथ कपल करता है, जुड़ता है, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या बनाता है आपका पैरा हाइड्रोक्सी बेंजीन का फॉर्मेशन करता है, पैरा हाइड्रोक्सी एजो बेंजीन का फॉर्मेशन करता है, और इस टाइप के रिएक्शन क्या बोलते हैं हम लोग यहाँ पे, coupling reaction बोलते हैं। तो क्या हुआ कि when benzene diazonium chloride reacts with the what phenol, then phenol at its para position is coupled with the what benzene diazonium salt to form what para hydroxy azo benzene, ठीक है ना। और ये जो reaction है बच्चों यहाँ पे, ये किसको फॉलो करता है यहाँ पे, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन reaction को फॉलो करता है, ठीक है ना। सिमिलरली, सिमिलरली अगर हम बात करें यहाँ पे कि बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, सिमिलरली अगर बात करें यहाँ पे benzene diazonium chloride N positive triple bond और यहाँ पे एन है सी एल माइनस, ठीक, और यहाँ पे लोग क्या लेते हैं आपका एनिलीन, एनिलीन एन एच टू, ठीक है ना। और यहाँ पे एच प्लस लेते हैं, पी एच यहाँ पे क्या होता है आपके यहाँ पे फोर टू फाइव होता है। यहाँ पे क्या बनता है आपके यहाँ पे पैरा अमीनो एजोबेंजीन का फॉर्मेशन हो जाता है। पैरा एमिनो, ये क्या आपका यहाँ पे पैरा एमिनो एजो बेंजीन, ठीक है ना, पैरा एमिनो एजो बेंजीन। ये क्या होता है आपका यहाँ पे येलो कलर का डाई होता है। कैसा होता है बच्चों यहाँ पे ये येलो कलर डाई होता है, this is what yellow colour dye. अब ये reaction कैसे होता है इसके बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। ये बेसिकली क्या आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन reaction, आपको ध्यान रखना है। ये किसको फॉलो करता है यहाँ पे, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन reaction को फॉलो करता है, एसी reaction को फॉलो करता है, एसी reaction, ठीक है ना। अब देखो ध्यान से कैसे, आपको पता है ना कि एसी reaction में क्या होता है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन reaction में क्या होता है बच्चों, यहाँ पे एक इलेक्ट्रोफाइल होता है, ठीक है ना, और एक यहाँ पे क्या होता है, बेंजीन या बेंजीन के डेरिवेटिव होते हैं। ये क्या आपका बेंजीन का डेरिवेटिव है यहाँ पे, और ये क्या आपका इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक। तो यहाँ पे क्या होता है, सुनिए का ध्यान से, सुनिए का ध्यान से, यहाँ पे ये पैरा पोजिशन है, यहाँ पे ये इतना बड़ा ग्रुप है, ओ एच बताइए यहाँ पे क्या होगा, ओ एच जो होता है वो प्लस एम शो करता है, एक्टिवेटर हुआ तो ये ऑर्थो या तो पैरा डायरेक्टर होगा। लेकिन जरा सोचिए इतना बड़ा ग्रुप क्या ऑर्थो पैक लग सकता है क्या? ये इलेक्ट्रोफाइल जो है ना वो बड़ा बल्कि ग्रुप है ना, तो क्या ये ऑर्थो पोजिशन लग सकता है क्या? नहीं, ये कहाँ पे लगेगा आपका, पैरा पे लगेगा, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या होता है, ये H plus बाहर निकलता है, ये H plus बाहर निकलता है और ये इलेक्ट्रोफाइल जाके यहाँ पे जुड़ जाता है, ठीक है ना। H plus बाहर निकलता है, वहाँ पे जाके वो क्या करता है, इलेक्ट्रोफाइल ये जाके यहाँ पे जुड़ जाता है, ठीक। तो यहाँ पे क्या बना दिया, P H N double bond N और पी एच ओ एच बन गया यहाँ पे। आप कहें सर ये ट्रिपल बॉन्ड था, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया, ये कैसे हो गया? ठीक है, मैं बताता हूँ आपको, पूरा बताता हूँ इसका मैकेनिज्म कैसे होता है, वो मैं एक बार इसका एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है ना। इसको आप लोग नोट कर लीजिए पहले, फिर आगे हम बात करते हैं। तो बच्चों यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे हम बात करें यहाँ पे इसके मैकेनिज्म के बारे में, ठीक है ना। क्या होता है इसका मैकेनिज्म, यहाँ पे क्या है मेरे पास में फिनॉल है, ठीक है ना। मीडियम कैसा है आपका, यहाँ पे बेसिक मीडियम है, ओ एच माइनस, यहाँ से ये एच प्लस को बाहर निकालता है, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या बन जाता है, ओ पे निगेटिव चार्ज बन जाता है, फिनॉक्साइड आयन, ठीक है ना। अब यहाँ पे इसका क्या होता है, तगड़ा प्लस एम होता है, ठीक है ना। क्या होता है यहाँ पे, तगड़ा इसका प्लस एम होता है। अब यहाँ पे क्या आता है बच्चों, यहाँ पे ये एन ट्रिपल बॉन्ड एन और एन पे पॉजिटिव, ठीक है ना। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे, अब ये क्या करता है, यहाँ पे इसके पैरा पैक अटैक मारता है, ठीक है ना। ये क्या करता है बच्चों, यहाँ पे इसके पैरा पैक अटैक मारता है। कैसे अटैक मारता है, सुनिएगा ध्यान से आप। तो ये क्या, ये एन जो है, ये एन ये चार बॉन्ड ऑलरेडी बना चुका है, पांचवा संभव बिल्कुल भी नहीं, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात ये पाई बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट करेगा, यहाँ पे ये पॉजिटिव यहाँ पे आ जाएगा। और आप देखेंगे यहाँ पे तो ये पॉजिटिव कहाँ पे आ गया बच्चों, एन डबल बॉन्ड एन पे पॉजिटिव। अब ये क्या होगा, हाईली अनस्टेबल होगा, ये इलेक्ट्रोफाइल है। अब ये इलेक्ट्रोफाइल क्या करेगा, यहाँ पे जाके अटैक करेगा, ठीक। तो बताइए यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पे बन गया क्या आपका, ओ पे निगेटिव, इलेक्ट्रोफाइल जाके यहाँ पे जुड़ गया, ये एन जुड़ा यहाँ पे और एन डबली बॉन्डेड एन और यहाँ पे पी एच, ठीक है ना, और यहाँ पे ये एच है।
ठीक है ना। और यहाँ पे क्या बन गया होगा बच्चों, यहाँ पे positive charge बन गया यहाँ पे, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या होगा, रिंग अपना एरोमेटिसिटी वापस रिगेन करना चाहेगा तो कैसे करेगा, यहाँ से ये H plus को बाहर निकाल, जैसे यहाँ से H plus को बाहर निकाला तो बताइए यहाँ पे क्या बन जाएगा, O पे निगेटिव, ठीक है ना। और ये ये बॉन्ड यहाँ पे आ चुका है, N डबल बॉन्ड N और यहाँ पे पी एच, ठीक। फिर ये जो H plus बाहर निकला वो H plus को ये क्या करेगा, यहाँ से गेन कर लेगा। तो बताइए यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, ये तो हो गया फिनॉल, और यहाँ पे N डबल बॉन्ड N और यहाँ पे चेक कीजिए यहाँ पे पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन। आपको पता है ना एजोबेंजीन क्या होता है, what do you mean by azo benzene, azobenzene क्या होता है, तो P H all two N two क्या बोलते हैं हम लोग, एजोबेंजीन बोलते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या आ गया आपका P H N double bond N और यहाँ पे पी एच, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, एजोबेंजीन बोलते हैं। और पैरा पे क्या लग गया आपके ओ एच लग गया, इससे क्या बोलते हैं हम लोग, एजोबेंजीन बोलेंगे बच्चों। ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। यहाँ पे क्या हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन reaction हो गया, ठीक है ना। पहले ओ एच माइनस क्या करें, यहाँ से एच प्लस बाहर निकालेगा, यहाँ पे क्या बना देगा आपका, फिनॉक्साइड आयन बना देगा। ये प्लस एम शो करेगा यहाँ पे, ठीक। ये पाई बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो गया, एन पे आ गया पॉजिटिव, और ये क्या बन गया आपका इलेक्ट्रोफाइल। एक इलेक्ट्रोफाइल जुड़ा और यहाँ पे H plus के फॉर्म में ये बाहर निकल गया, ये बन गया यहाँ पे H plus गेन कर लेगा, यह क्या बन जाएगा आपका यहाँ पे benzene diazonium, benzene para hydroxy, para hydroxy azobenzene बन गया यहाँ पे, ठीक है ना। पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन का यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है बच्चों, ठीक है ना। सिमिलरली जैसे वहाँ पे था ना एन एच टू, ठीक है ना, तो यहाँ भी वही काम होगा। एन एच टू हुआ यहाँ पे, तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे क्या कि पैरा पैरा क्या जुड़ेगा आपका, एजोबेंजीन जुड़ेगा, ये आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है ना। यहाँ बस ये ध्यान रखना है आपको यहाँ पे कि हम लोग यहाँ पे फिनॉल में स्लाइटली बेसिक मीडियम लेते हैं, ठीक है ना, और यहाँ पे आपका एनिलीन में हम लोग क्या लेते हैं, स्लाइटली एसिडिक मीडियम लेते हैं, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम लोग यहाँ पे हाईली एसिडिक मीडियम ले लेंगे या हाईली बेसिक मीडियम ले लेंगे तो उस केस में क्या होगा मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ बच्चों यहाँ पे देखे ध्यान से, यहाँ पे अगर यहाँ पे मेरे पास में क्या है, एनिलीन एन एच टू, ठीक, aniline on reaction with what, benzene diazonium chloride, ठीक है ना। यहाँ पे क्या लेते हैं हम लोग, स्लाइटली एसिडिक मीडियम, यहाँ भी वही कहानी है, ठीक है ना। ये जाके यहाँ पे जाके जुड़ जाएगा यहाँ पे सिंपल सा, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पे क्या आ गया ये पी एच ठीक, और ये पाई बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट कर देगा, यहाँ पे, यहाँ भी क्या हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन reaction हो गया। ये आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या बन गया आपका, पैरा एमिनो एजो बेंजीन का फॉर्मेशन हो गया, जो कि येलो कलर का डाई होता है, ठीक है ना। मैं यहाँ पे क्या बता रहा हूँ बच्चों, यहाँ पे आपको कि अगर यहाँ पे, यहाँ पे बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड है, फिनॉल है यहाँ पे, और यहाँ पे हम लोग क्या ले लिए ओ एच माइनस, और यहाँ पे पी एच ग्रेटर देन 11 ले लिए, हाईली बेसिक मीडियम ले लिया यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होता है बेसिकली, ये जो ओ एच माइनस है खुद जाके यहाँ पे अटैक कर देता है, पाई बॉन्ड को शिफ्ट कर दिया, ठीक है ना। तो खुद जाके यहाँ पे अटैक करेगा तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, P H N double bond N, और यहाँ पे क्या आ गया ओ एच, चूँकि हाईली बेसिक मीडियम है, ठीक है ना। इसको बोलते हैं क्या, डाई एजोटिक, डाई एजोटिक एसिड बोलते हैं, डाई एजोटिक एसिड बोलते हैं। हाईली बेसिक मीडियम है, यहाँ से ये एस प्लस को बाहर निकाल देगा, इसको बोलते हैं क्या है, डाई एजोटेट, ओ पे निगेटिव एन ए पे पॉजिटिव, डाई एजोटेट, डाई एजोटेट, ठीक है बच्चों, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। अब देखिए ध्यान यहाँ पे, अगर यहाँ पे बच्चों यहाँ पे बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड हो गया यहाँ पे, प्लस एनिलिन ले लिया हमने यहाँ पे, क्या ले लिया यहाँ पे, एनिलिन, और मीडियम कैसा रखा है यहाँ पे, highly acidic medium, highly acidic medium, highly acidic medium. तो हाईली एसिडिक मीडियम में क्या होता है, ये जो एन एच टू है ना, ये बेस होता है, ठीक है ना, ये क्या करता है, यहाँ से एस प्लस को गेन कर लेता है, ठीक। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, आपके यहाँ पे क्या बन जाएगा, एनिलिनियम आयन बन जाएगा। ये खुद ही क्या बन गया आपका, इलेक्ट्रोफाइल बन गया यहाँ पे, ठीक है ना। मतलब यहाँ पे सॉरी इलेक्ट्रोफाइल नहीं बना यहाँ पे, यहाँ पे एन पे क्या आ गया आपका, पॉजिटिव चार्ज आ चुका है, ठीक है ना। अब जरा सोचिए यहाँ पे एन एच थ्री पे क्या आ गया आपका, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ चुका है। अब यहाँ पे ये एनिलिन तो है ही नहीं, अब एनिलिन नहीं है तो ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टर हो ही नहीं सकता है, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पे कोई reaction पॉसिबल नहीं होगा, आपको ये ध्यान रखना, ठीक है ना। कोई दिक्कत आता है बच्चों यहाँ पे, तो ये जो होता है ना आपका क्या होता है, वीक इलेक्ट्रोफाइल होता है, weak electrophile. Benzene diazonium chloride क्या होता है यहाँ पे, वीक इलेक्ट्रोफाइल होता है। जैसे आप लोग बताए थे ना कि Friedel Craft alkylation reaction and acylation reaction show नहीं करता है आपका, ठीक है ना, उसी तरह ये भी reaction शो नहीं करेगा, ठीक है ना। ये आपका क्या होता है आपका यहाँ पे वीक इलेक्ट्रोफाइल होता है, reaction यहाँ पे नहीं कर पाएगा। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। हाईली एसिडिक मीडियम होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, एनिलिनियम आयन का फॉर्मेशन हो जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पे reaction पॉसिबल नहीं होगा।
बच्चों ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है ना। हाईली बेसिक मीडियम नहीं लेना है, हाईली एसिड मीडियम भी नहीं लेना है, ठीक है ना। कुछ और एग्जाम्पल करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं बच्चों हम लोग यहाँ पे। तो बच्चों अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिया गया है, इसको आपको करना है, ठीक है ना। इससे आपका और ज़्यादा क्या होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। आइए हम देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन को। बेंजीन diazonium क्लोराइड ये यहाँ पर क्या इलेक्ट्रोफाइल है यहाँ पे, ठीक है ना। N H C H three है यहाँ पे, मतलब वहाँ पे टू डिग्री एमीन और यहाँ पे क्या आपका ओ एच है। जब यहाँ पे P H eight to ten है, मतलब बेसिक मीडियम बोल रहे हैं यहाँ पे, P H eight to ten मतलब क्या होगा, बेसिक मीडियम। अगर बेसिक मीडियम होगा जाहिर सी बात है यहाँ से एच प्लस बाहर निकला है, यहाँ पर आएगा क्या निगेटिव चार्ज। तो इसके अकॉर्डिंग पैरा पे यहाँ पे तो ब्लॉक है पोजीशन, तब यहाँ पे तो नहीं जा पाएगा, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जाएगा ऑर्थो पे आगे जुड़ेगा, ठीक है ना। यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनने वाला आपका वो क्या बनेगा बच्चों यहाँ पे, आपको ध्यान रखना है यहाँ पे N H C H three, यहाँ पे ओ एच, पैरा पे जोड़ देना है N double bond N P H जोड़ देना है, ठीक है ना। N double bond N P H जोड़ देना है। सिंपल से यहाँ पे क्या आपको क्या जोड़ना है आपको बच्चों, यहाँ पे P H N double bond N को जोड़ देना है, ठीक है ना। आइए यहाँ पे चेक करते हैं, P H five to seven यहाँ पे एकदम शॉर्टकट लगाना है, एकदम shortcut. P H five to seven यहाँ पे मतलब एसिडिक मीडियम है, तो एसिडिक मीडियम में बताइए यहाँ पे कहाँ पे होगा आपका एनिलीन पे reaction होगा, ठीक है ना। मतलब ऑर्थो पोजिशन, इसका तो पैरा ब्लॉक है यहाँ भी, तो ऑर्थो पे जुड़ेगा। तो बताइए आपको क्या बनेगा यहाँ पे, क्या जोड़ना है आपको बच्चों यहाँ पे एनिलीन के ऑर्थो पोजिशन पर क्या जोड़ना है यहाँ पे एन डबल बॉन्ड एन और यहाँ पे पी एच और यहाँ पे क्या आ गया आपका ओ एच आ गया, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए ध्यान यहाँ पे, अब यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग कहाँ पे आगे जुड़ेगा, पैरा पे जुड़ेगा। इसका क्या जोड़ना है आपको यहाँ पे एन डबल बॉन्ड एन जोड़ना है, आपको इसको लिखना है यहाँ पे सिंपल से यहाँ पे क्या देखिए ध्यान यहाँ पे ये एन पे C H three all twice और इसके पैरा पे है क्या जोड़ना है बच्चों यहाँ पे एन डबल बॉन्ड एन और बेंजीन पे यहाँ पे क्या लगा आपका एस ओ थ्री एच लगा हुआ है, एस ओ थ्री एच, ठीक है ना। ये बन गया आपका यहाँ सिंपल से यहाँ पे N double bond N P H जोड़ना है, ठीक। इसको बोलते हैं हम लोग क्या, मिथाइल, मिथाइल ऑरेंज बोलते हैं। मिथाइल ऑरेंज क्या होता है बच्चों यहाँ पे एक इंडिकेटर होता है, मिथाइल क्या होता है यहाँ पे इंडिकेटर होता है। यहाँ पे आइए देखिए ध्यान यहाँ पे थ्री डिग्री एमीन है यहाँ पे, ठीक है ना। एस प्लस एसिडिक मीडियम मतलब इसके पैरा पे जुड़ेगा, ठीक है ना। पैरा पे क्या जुड़ेगा यहाँ पे एन डबल बॉन्ड एन जुड़ेगा, सिंपल सा। तो आप यहाँ पे क्या कीजिए, इसको ऐसे लिखिए C H three N C H three all two N, ठीक है ना। और यहाँ पे पी एच है बच्चों यहाँ पे, इसके पैरा पे क्या जोड़ना है आपको यहाँ पे एन डबल बॉन्ड एन जोड़ना है, एन डबल बॉन्ड एन और यहाँ पे पी एच जोड़ देना है, N double bond N P H जोड़ना है, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या आपका आ गया C O minus, C O O minus, ठीक है ना। ये हो गया आपका यहाँ पे। अब देखिए ध्यान से बच्चों यहाँ पे इसको बोलते हैं क्या अल्फा नेप्थॉल, इसका नाम क्या है यहाँ पे अल्फा अल्फा नेप्थॉल, इसको क्या बोलते हैं हम लोग? बीटा नेप्थॉल, ठीक है ना। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे बेसिक मीडियम है तो इसके अकॉर्डिंग कहाँ पे जुड़ेगा? ऑर्थो तो नहीं जुड़ेगा, पैरा पैरा जुड़ेगा, ठीक है ना। इसके अकॉर्डिंग कहाँ पे जुड़ेगा बच्चों? यहाँ पे अल्फा नेप्थॉल में, अल्फा नेप्थॉल पैरा पैरा जुड़ेगा एन डबल बॉन्ड एन और यहाँ पे P H, N double bond N P H, ठीक है ना। पैरा पैरा जुड़ा, ठीक है ना। ये ब्राउन कलर का होता है, ये जो बना कंपाउंड ये किसका होता है यहाँ पे? ब्राउन कलर कंपाउंड होता है, ठीक है ना। अब ये बच्चों यहाँ पे क्या है ना, ये आपका क्या है यहाँ पे, देखिए ध्यान से यहाँ पे, ये आपका क्या है यहाँ पे बीटा नेप्थॉल है, इसे क्या बोलते हैं हम लोग? बीटा नेप्थॉल, ठीक है ना। ये देखिए ये अल्फा पोजीशन हो गया और ये क्या हो गया आपका यहाँ पे बीटा पोजीशन, ठीक है ना। इसके अकॉर्डिंग देखिए ये अल्फा, ये अल्फा, इसके अकॉर्डिंग ये अल्फा, ये अल्फा, ये क्या बच गया यहाँ पे बीटा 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 बीटा। लेकिन यहाँ पे देखें ये अल्फा, ये अल्फा हो गया यहाँ पे, ये क्या हो गया आपका अल्फा, ये भी अल्फा, ये क्या हो गया आपका यहाँ पे बीटा हो गया। बीटा पे क्या लगा यहाँ पे ओ एच लगा हुआ है, ठीक है ना। इसको क्या बोलते हैं बीटा नेप्थॉल बोलते हैं, लिख लीजिए यहाँ पे बीटा नेप्थॉल। तो बच्चों यहाँ पे क्या बोलते हैं हम लोग? बीटा नेप्थॉल, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए ध्यान से यहाँ पे थोड़ा सा मैं मिटाता हूँ इसको। बच्चों यहाँ पे देखिए ध्यान से यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं बीटा नेप्थॉल बोलते हैं हम लोग, ठीक है ना, बीटा नेप्थॉल ओ एच। जो यहाँ पे क्या है बेसिक मीडियम है ओ एच में, यहाँ से एस प्लस को बाहर निकाल देगा यहाँ पे, ठीक है ना। समझिएगा ध्यान से बच्चों, यहाँ पे समझिएगा ध्यान से इसको, मैं यहाँ पे क्या बताना चाह रहा हूँ आपको, यहाँ पे ओ पे निगेटिव आ जाएगा, ठीक है ना। अब जब सोचिए अगर यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे अगर जुड़ेगा तो यहाँ बनेगा क्या positive charge, ठीक है ना। ठीक है बच्चों यहाँ पे देखिए ध्यान से, अगर इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे ये जो अल्फा पोजीशन है ना, ये क्या आपका अल्फा, ठीक है ना, और ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे बीटा। अगर इलेक्ट्रोफाइल मतलब वही बेंजीन diazonium क्लोराइड, ठीक है ना, बेंजीन diazonium क्लोराइड। तो देखिए ध्यान से बच्चों यहाँ पे इसके रिस्पेक्ट में देखिए ध्यान से, ये पैरा क्या ब्लॉक हो चुका है, तो यहाँ पे तो अटैक नहीं कर सकता है, ठीक, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन reaction पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एच नहीं है। ये दोनों ऑर्थो पोजीशन है, यहाँ पे हो सकता है। अब यहाँ पे अल्फा पे होगा कि बीटा पे होगा ये चेक कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, अल्फा पे होगा कि बीटा पे होगा हम लोग ये चेक कर रहे हैं एक्चुअल में। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे, यहाँ पे जब इलेक्ट्रोफाइल जुड़ता है तो यहाँ पे क्या बनाता है, सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनाता है। सिग्मा कॉम्प्लेक्स जहाँ पे स्टेबल बनेगा reaction वहीं पे होगी, आपको पता है अच्छे से, ठीक है ना। तो अगर अल्फा पे जुड़ा बच्चों यहाँ पे, अगर मैं इलेक्ट्रोफाइल को अल्फा पे जोड़ दिया, ठीक है ना, तो यहाँ पे क्या बनेगा, एन डबल बॉन्ड एन और यहाँ पे पी एच और पे माइनस यहाँ पे positive charge, ये बनेगा यहाँ पे। अगर यहाँ पे मैं बीटा पे जोड़ा, कहाँ पे जोड़ा इसको, बीटा पोजीशन, ठीक है ना। तो देखिए तो यहाँ पे क्या आपका यहाँ पे ये बनेगा आपका बीटा पोजीशन पे, अगर यहाँ पे मैं जोड़ा N double bond N P H और यहाँ पे positive charge, ठीक है ना, बीटा पे जोड़ा यहाँ पे, यहाँ पे जोड़ा मैं तो पॉजिटिव और यहाँ बन जाएगा आपका, ठीक है ना, यहाँ पे डबल बॉन्ड। अब देख के बताइए दोनों में ज़्यादा स्टेबल कौन है बच्चों यहाँ पे। तो अब देखेंगे यहाँ पे, अब यहाँ पे ये पाएंगे ये जो है ना ज़्यादा स्टेबल है, क्यों, वो के पास में क्या निगेटिव चार्ज है, बैक बॉन्डिंग कर देगा, दूसरी बात ये रेजोनेंस भी कर देगा यहाँ पे, ठीक है ना। लेकिन जब ये रेजोनेंस करेगा तो ये रिंग का अपना एरोमेटिसिटी लॉस नहीं होगा। जरा सोचिए यहाँ पे एन, यहाँ पे क्या है, positive charge है, ये तो रेजोनेंस नहीं कर पाएगा, यही रेजोनेंस कर पाएगा पाई सिग्मा पॉजिटिव, ये करेगा रेजोनेंस यहाँ पे। जैसे रेजोनेंस किया तो ये रिंग अपना एरोमेटिसिटी लॉस कर चुका है, ठीक है ना, loss of aromaticity after resonance, after resonance. लेकिन यहाँ पे अगर यहाँ पे ये पाई बॉन्ड रेजोनेंस करता है तो ये मेंटेन कर रहा है अपना क्या, यहाँ पे एरोमेटिसिटी मेंटेन कर रहा है, वो लॉस नहीं हो रहा है, इसलिए क्या होगा, ये ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है ना। तो अब ये यहाँ पे जुड़ा तो जाहिर सी बात है, अब यहाँ से H plus को बाहर निकाल देंगे तो बच्चों यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पे ध्यान रखना है आपको, आपका यहाँ पे OH और यहाँ पे N double bond N P H, ये बन गया यहाँ पे। इसका जो कलर होता है बच्चों यहाँ पे क्या होता है, ये रेड कलर का होता है, ठीक है ना। कैसा होता है यहाँ पे, ये रेड कलर का होता है। आपको ध्यान रखना है कि बीटा नेप्थॉल से, ठीक है ना, बीटा नेप्थॉल से, बीटा नेप्थॉल का reaction करते हैं हम लोग किसके, किसके साथ में, बेंजीन diazonium क्लोराइड के साथ में, तब यहाँ पे क्या मिलता है, रेड कलर मिलता है। आपको इसका कलर कैसे याद रखना है, देखिए ध्यान से, बीटा, बीटा मतलब क्या होता है आप ऐसा समझिएगा, बेटा, बीटा मतलब बेटा आप याद रखिएगा। तो बेटा जो होता है ना अपने पापा के लिए क्या होता है, लाल होता है, नहीं बेटा जो होता है अपने पापा के लिए क्या होता है बच्चों, यहाँ पे लाल होता है। आप लोग क्या है, पापा के लिए लाल है बच्चों, ठीक है ना। तो इसी तरह यहाँ पे देख रहा था बीटा, ठीक है, मतलब बेटा, बेटा क्या होता है आपका यहाँ पे लाल होता है अपने पापा के लिए, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है। तो when beta naphthol on reaction with what, benzene diazonium chloride gives what, alpha पे आके क्या जुड़ेगा आपका यहाँ पे, अल्फा पोजीशन पे क्या जुड़ेगा यहाँ पे, N double bond N P H N जुड़ेगा, ठीक है ना बच्चों। यहाँ पे आपका सिंपल सा शॉर्टकट लगाना है, सिंपल सा क्या लगाना है आपको, शॉर्टकट लगाना है। क्या, अगर यहाँ पे मान लेते हैं फिनॉल है, सपोज करते हैं ये फिनॉल है आपको यहाँ पे, और यहाँ पे आपको दे दिया क्या, बेंजीन diazonium क्लोराइड। सो ऐसे खोल के लिख लीजिए यहाँ पे, ठीक है ना, benzene diazonium chloride, basic medium होगा यहाँ पे। इसके पैरा पे आपको क्या जोड़ना है, फिनॉल के पैरा पे क्या जोड़ना है आपको यहाँ पे, N double bond N P H, याद रखिएगा N double bond N P H, N double bond N P H जोड़ देना है, ये यहाँ पे जोड़ देना है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पे यहाँ पे ओ एच और एन डबल बॉन्ड एन और यहाँ पे पी एच, ये जुड़ गया। ये शॉर्टकट में आपको काम करना है, N double bond N P H, कहीं भी आप देख लीजिए। यहाँ पे अगर क्या जुड़े हम लोग, यहाँ पे N double bond N P H जुड़े, और ये जो लगा था वो लिख दिया हमने, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। यहाँ भी हम लोग क्या जुड़े बच्चों, यहाँ पे एन डबल बीटा पे, सॉरी यहाँ पे पहला पे क्या जुड़े हम लोग, N double bond N P H जोड़ दिए यहाँ पे, N double bond N P, ये शॉर्टकट है इसका। कपलिंग इसमें क्या जुड़ना है आपको यहाँ पे, मतलब बेंजीन के डेरिवेटिव पे, डेरिवेटिव क्या हो सकता है यहाँ पे, फिनॉल या तो एनिलीन, एनिलीन में वन डिग्री टू डिग्री या थ्री डिग्री होगा, ठीक है ना। फिनॉल होगा या तो आपका यहाँ पे क्या होगा, अल्फा नेप्थोल या तो बीटा नेप्थोल होगा यहाँ पे। इसमें आपको क्या करना है, पैरा पोजीशन पे या तो ऑर्थो पोजीशन पे आपको क्या करना है, यहाँ पे N double bond N P H को जोड़ देना है, सिंपल सा शॉर्टकट में सीरियल लिख के आपको आगे बढ़ जाना है, प्रोडक्ट आपका हो गया यहाँ पे। तो बच्चों ये आपका यहाँ पे आपका कंप्लीट होता है reaction, ठीक है ना। तो आपका यहाँ पे अमीन चैप्टर आपका यहाँ पे क्या होता है, कंप्लीट हो जाता है। तो हम लोग यहाँ पे अब नेक्स्ट वीडियो बच्चों यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे जो इसके एनसीईआरटी जो क्वेश्चन है ना उसके ऊपर बात करने वाले हैं। तो जो नेक्स्ट वीडियो आपका आएगा वो एनसीईआरटी का क्वेश्चन होगा, एक्सरसाइज क्वेश्चन होगा, जैसे हम लोग किया थे हम लोग क्या अल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड में एनसीईआरटी का हमने क्वेश्चन किया था ना, उसी तरह इसका भी हम लोग करेंगे। इसका यहाँ पे जितना भी थ्योरी पार्ट था वो आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है। बच्चों मैं यहाँ पे एक चीज़ और बताने वाला हूँ आपको, यहाँ पे क्या, इसका मैं शॉर्ट वीडियो लाऊंगा, ठीक है ना। मतलब वन शॉर्ट वीडियो, मतलब कहने मतलब यहाँ पे क्या है कि आपको मैं रिवीजन करवाऊंगा, ठीक है ना। एक वीडियो में पूरा कंप्लीट मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कैसे इसको रिवाइज करना है अच्छे से, ठीक है ना। मैं करवाऊंगा, आपको याद भी करवाऊंगा, उसे बेस्ट भी सवाल करेंगे हम लोग आप, ठीक है बच्चों। Thank you.